फाइनली दोस्तों 2022 के ओलंपिया में टीम हैनी रामबोर्ड के बीच में कंपैरिजन देखने मिलेगा, हमने कभी सोचा भी नहीं था, जो कि हमें देखने मिला है hadi choopan and Derek lunsford से। तो Derek lunsford को फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे बहुत ज़्यादा फायदा मिला है 212 से आने से, बिकॉज उनका जो एक्स फ्रेम था पूरे लाइनअप में सबसे तगड़ा एंड सबसे इल्यूजन क्रिएट करने वाला उनका एक्स फ्रेम था, जो कि उन्होंने जजेस को अट्रैक्ट किया एंड फाइनली आ चुके हैं फर्स्ट कॉल आउट में। तो दोस्तों अगर आप कंपेयर करोगे दोनों बॉडी बिल्डर का, देन दोस्तों सबको लगता था कि Derek lunsford hadi choopan को बीट करेंगे, बिकॉज जो उनके इंस्टाग्राम के पोस्ट थे या फिर वीडियोस थी वो मस्कुलर लगते थे hadi choopan से। बट दोस्तों स्टेज पे तो hadi choopan इनसे बहुत ज़्यादा ह्यूज लग रहे थे, बिकॉज जो उनको एक्सपीरियंस है तीन साल का एंड जो उन्होंने इंप्रूवमेंट किया है, उन्होंने अपडेट भी नहीं दिया इस साल। तो दोस्तों मुझे लगता है इसकी बदौलत उन्होंने ये सारा मसल मास गेन किया है। बट दोस्तों बैक की अगर बात करोगे तो उन बैक में Derek lunsford डेफिनेटली उनको हरा रहे थे मेरे अकॉर्डिंग, बिकॉज दोस्तों उनकी बैक वाइड तो आती है एंड hadi choopan के साथ हमेशा से दिक्कत रही है कि उनके लोअर लैट्स ज़्यादा बड़े नहीं, ज़्यादा साइज नहीं उसमें, बट उनके ग्लूट्स एंड हैमस्ट्रिंग में उन्होंने इस साल काफ़ी इंप्रूवमेंट करी थी, हार्ड मसल्स दिख रहे थे। बट साथ ही साथ Derek lunsford के ग्लूट्स भी हार्ड थे एंड हैमस्ट्रिंग भी हार्ड थी, प्लस उनमें स्टायरेशंस दिखाई दे रहे थे। एंड अगर बैक की पोज आप जज करोगे then definitely जजेस will go for Derek Lunsford. But बहुत सारे ऐसे पोजेस है जिसमें hadi choopan वन साइडेड उनसे पोज ले रहे हैं, जैसे कि आप ये पोज देख सकते हो साइड चेस्ट का। साइड चेस्ट में उनकी जो लेफ्ट वाली चेस्ट है उसमें स्टायरेशंस काफ़ी ज़्यादा विजिबल हो रहे हैं। वही अपर बॉडी जैसे कि Derek lunsford की लास्ट ईयर भी सॉफ्ट लग रही थी, इस साल भी सॉफ्ट लग रही है, बट लोअर बॉडी में उन्होंने जजेस का ध्यान अट्रैक्ट किया है एंड उन्होंने रियल कंडीशन का मीनिंग यहाँ पे सारे एथलीट्स को सिखाया है। बट स्टिल मुझे जो पोज हिट करने का तरीका hadi choopan का यहाँ पे मुझे आगे लगती है Derek lunsford से। उसके बाद मोस्ट मस्कुलर की बात कर रहे थे, मोस्ट मस्कुलर में जो वैस्कुलरिटी दिखती है गाइस जो hadi choopan की, एंड इसकी बदौलत मुझे लगता है कि इस साल उनको ओलंपिया का सेकंड नंबर मिल सकता है डेफिनेटली, बिकॉज अभी उनकी साइज और ब्रैंडन करी की साइज लगभग सेम लग रही थी। मुझे लगता है कि थोड़ा सा डिफरेंस था साइज में अगर आप ठीक से ऑब्जर्व करोगे तो। एंड ओवरऑल चेस्ट में स्टायरेशंस, लेग्स में वेंस पॉपअप सब ऑन कंडीशन था, जो कि हम hadi choopan के साथ हमेशा देखते हैं, वो कभी ऑफ आते ही नहीं है। और उसके बाद फ्रंट लैट स्प्रेड का पोज देख लेना। फ्रंट लैट स्प्रेड के पोज में Derek lunsford की चेस्ट काफ़ी पतली हो जाती है, फ्लैट हो जाती है, वही लेग्स में उनके साइज दिखाई नहीं देता, हालांकि सेपरेशन जरूर दिखाई देता है। बट दोस्तों hadi choopan के लेग्स में एंड चेस्ट में ओवरऑल मसल ही मसल भरा इस साल, एंड इस साल उन्होंने काफ़ी ज़्यादा वर्क किया अपने साइज के ऊपर, बिकॉज उनको पता है अगर ओलंपिक जीतना है देन डेफिनेटली साइज पे काम करना होगा। उसके बाद दोस्तों एब्डोमेन विथ थाई, तो दोस्तों इसमें जो ऑब्लिक्स है वो hadi choopan के सबसे ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, बट वी पर अच्छा आ रहा है Derek lunsford का, बिकॉज उनकी वेस्ट स्मॉल है, लैट्स बड़े आते हैं, इसकी वजह से उनका प्रॉपर एक्सफ्रेम तैयार होता है एंड इल्यूजन क्रिएट होता है एक तरीके से आप कह सकते हो। बट uh, काफ़ी ज़्यादा पोजेज है जो कि hadi choopan के फेवर में जाती है। Only back pose and back lat spread मुझे लगता है कि Derek lunsford के पास जाता है, बिकॉज Derek lunsford जो बैक लैट स्प्रेड करते हैं तब हर एक मसल का सेपरेशन अच्छा दिखता है।
वही hadi choopan के बैक बहुत ज़्यादा वाइड है बट सेपरेशन ठीक से दिखता नहीं है। और बैक में तो दोस्तों मुझे लगता है दिल जीत लिया Derek lunsford ने, हमारा भी एंड जजेस का भी। और फ्रंट डबल बाइसेप भी देख सकते हो। Hadi choopan is next level but किधर भी मुकाबला जा सकता है या फिर हो सकता है कि सैमसंग दुदा भी इनसे ऊपर आ सकते हैं Derek lunsford से। बट जिस तरीके से उनके एस्थेटिक है, जिस तरीके से उन्होंने पोस्ट किया है, स्टेज के स्टेज को अपने नाम कर दिया है, he owns the stage today दोस्तों। तो काफ़ी हद तक मुझे लगता है फोर्थ या फिफ्थ पोजीशन उनकी होने वाली है। सो, ये फोटो मुझे मिले थे, इसकी वजह से मैंने इनका कंपैरिजन किया। तो आपको कैसा लगा? एंड अभी मैंने आधा घंटा पहले मैंने प्री जजिंग का वीडियो डाला तो वो भी आप देख लेना। एंड आगे मेंस फिजिक क्लासिक फिजिक सबसे तगड़े तगड़े वीडियो सबसे पहले मेरे चैनल पे आने वाले guys. So keep watching me, keep subscribing and stay tuned for next video. Thank you so much, see you soon, love you all.